बुधेका जी। सुनीता जी, आप साक्षात नजर नहीं आ रहे।
Good afternoon sir.
Hi ma'am, ये
मैं थोड़ा बाहर गई थी काम से, थोड़ा बाहर थी इसलिए।
ओ नहीं, कोई इशू नहीं, फिर तो कोई दिक्कत नहीं। सुनीता मैम, फिर आप पहला सवाल पूछ लो सतपुते साहब से, क्या है?
सर पहला सवाल Adani Wilmar का है।
हम्म।
तो मेरा थ्री हंड्रेड शेयर लिया हुआ है सेवन टेन का, तो अभी ये कब तक कुछ इसका आइडिया कुछ बता सकते हो सर?
हाँ, बिल्कुल सतपुते साहब बता सकते हैं। भाई सतपुते साहब, हम रिटेल विटेल बहुत फंसे हुए हैं Adani Wilmar, Adani group stocks में। अब उसमें ये वाला स्टॉक तो चला ही नहीं है, दो नहीं चले। एक अनाज अपन ने सुबह चर्चा करी थी, अदानी एनर्जी सॉल्यूशन नहीं चला और एक दूसरा विल्मर नहीं चला, बाकी सब में तो फिर भी रिबाउंड आ गए। कैसा लगता है Adani Wilmar? और मेरी खरीद तो 700 प्लस की है।
आशीष जी, मुझे लगता है कि अडानी ग्रुप में फिलहाल तो मैं यही कहूँगा आप बने रहे, होल्ड रखें। हालाँकि डिटोरिएशन बहुत ज्यादा हुआ है, मैं मानता हूँ। चार्ट पे मैं इतना ही कह सकता हूँ कि 310 का स्टॉप लॉस रखे बने रहे। एक चांस है, मुझे लगता है ये 450 तक जाएगा। अगर 450 के ऊपर सस्टेन होना शुरू करेगा, इन दैट केस इसमें अच्छी रैली मिलेगी, प्रोबेबली 650 तक। तो चार्ट देख के तो लगता है कि इसमें जितना निगेटिव था ये थोड़ा फैक्टर इन है। हालाँकि ऊपरी लेवल से दबाव होता रहेगा, क्योंकि बहुत सारे, जैसा आपने कहा कि बहुत सारे लोग अटके हैं, तो अपने अपने लेवल्स दिखने जैसे ही दिखते हैं उसके बाद लोग एग्जिट प्रीफर करते हैं, लिक्विडेशन कर देते हैं। लेकिन मुझे लगता है कि इवेंचुअली प्रोबेबली इलेक्शन के बाद मुझे लगता है अडानी ग्रुप में आपको रैली दिखेगी। तो for me it's an hold.
हम्म, भाई होल्ड ही करिए। अब देखते हैं इलेक्शन अराउंड इलेक्शन शायद हो सकता है मूव्स बढ़िया बने। आपकी खरीद का भाव बहुत दूर है, लेकिन अभी तो लगता है लॉसेस थोड़े से मिनिमाइज हो सकते हैं। सुनीता मैम आप बाहर हो, एक सवाल और पूछ लो अपना।
सर दूसरा सवाल मेरा आइडिया फोर्ज है, उसमें मैंने सेवेंटी शेयर ले रखे हैं और वो भी थर्टीन फिफ्टी फिफ्टीन का है, तेरह सौ पंद्रह का।
हाँ वो भी, हम्म हम्म
तो अभी इसका भी, ये भी अभी बहुत नीचे गया, इसके बारे में अभी क्या कर सकते हैं आप, थोड़ा बताएँ हमें।
बिल्कुल सही कह रहे हो, बिल्कुल सही कह रहे हो, बहुत नीचे गया। पर सतपुते साहब इन्हीं लेवल्स के आसपास आके कहीं ना कहीं थम रहा है बार बार। इस बार थमेगा नहीं थमेगा पता नहीं मुझे, लेकिन हाँ बड़ा डिसअपॉइंटिंग रहा।
Hmm
आईपीओ आया, 50% प्लस का मार्केट शेयर सारे ड्रोन मैन्युफैक्चरिंग का इस देश का, ड्रोन मैन्युफैक्चरर्स बाकी चल गए, ये ठंडा ही पड़ता चला जा रहा है। क्या करना चाहिए?
I think आशीष आशीष जी मुझे लगता है कि उन्हें थोड़ा वक्त देना चाहिए।
हम्म
नई लिस्टिंग है, थोड़ा सा ये एक्युमुलेशन जोन में है, और आपने बिल्कुल सही कहा कि ये जो 670, 690, 700 ये जो लेवल है, 670 से लेके 700, मुझे लगता है यहाँ पे एक्यूमुलेशन हो रहा है। जैसे ही ये 700 का लेवल पार करेगा उसके बाद आपको थोड़ा मूव मिलेगा करीबन 780 तक। अगर वो लेवल भी निकल जाए तो फिर 850, 880 तक का जगह की जगह मुझे लगता है इसमें आ रहे हैं। तो फिलहाल तो this is in accumulation zone. मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि यहाँ पे चार्ट बहुत बढ़िया है, चार्ट में डिटोरिएशन ही दिखता है, लेकिन क्योंकि ये कंप्लीटली ओवरसोल्ड है और इस लेवल को एक रिस्पेक्ट अगर दे तो यहाँ से मूव मिल सकता है। तो इसको देखते मैं यही कहूँगा फिलहाल आप बने रहे, स्टॉप लॉस होगा साढ़े छह सौ का।
होल्ड करिए साढ़े छह सौ के स्टॉप के साथ, इस होप में कि इस लेवल्स को डिटोरिएट ज़्यादा और ना हो। इन लेवल्स में एक्यूमुलेशन तो ज़रूर हो रहा है, चलेगा नहीं चलेगा उसका जरा सा कीनली वॉच आउट करने की जरूरत। पर 650 के स्टॉप के साथ अपन होल्ड करेंगे सुनीता मैम। अ, मनीषा मैम, अगली क्वेरी।
कमिंस इंडिया है, थर्टी शेयर सितंबर ट्वेंटी थ्री में लिया हुआ है, सत्रह सौ पचास के रेट से।
ओके, अरे वाह यार, आप पुराना भी कमा रहे हो, नई में भी कमा रहे हो, गजब छाए हुए हो आप तो। क-, अब
फैमिली पूरी चार्टर्ड अकाउंटेंट है सर।
हाँ, अभी क्या देख रहे हो, क्या पसंद आ रहा है? कोई स्टॉक पसंद आ रहा है क्या जो लेने का मन बना रहे हो आप?
साइंट लेने का सोच रहे हैं अभी वो।
अच्छा अच्छा, कमेंट्स में पूछूँ क्या, बने रहे, मुनाफा बांधे, ऐसा कुछ पूछूँ?
यस यस यस, बने रहे या मुनाफा। मेरे हस्बैंड, बेटा, बेटी और बहू सब लोग चार्टर्ड अकाउंटेंट है।
लो तो फिर बचा क्या फिर? आप तो थ्रेड बेयर डिस्कस कर लेते हो, हर स्टॉक को निचोड़ डालते होगे।
नहीं, नहीं हूँ। नहीं हूँ।
सतपुते साहब, अब ये कमिंस 1700 ऑड लेवल्स पे खरीदा हुआ 3100 3200 पे चल रहा है भाई, मुनाफा कब बांधना है, क्या करना चाहिए स्टॉक में, कितना और मोमेंटम राइड करूँ?
हाँ जी
आप होते बहुत अच्छी एक्विजिशन कॉस्ट है मेरी, बने रहता क्या स्टॉक पे?
आशीष जी, जनरली जब कोई काउंटर, अ, ऐसे बुरे माहौल में भी अपने ऑल टाइम हाई पे अगर ट्रेड होता है तो दैट शोज कि इसमें स्ट्रेंथ है, दैट शोज कि इसमें बाइंग इंटरेस्ट है।
हम्म।
और अगर किसी, अ, काउंटर में बाइंग इंटरेस्ट है और काउंटर जमा हुआ है अपने स्ट्रेंथ के साथ, तो मुझे लगता है उसमें एग्जिट लेने की फिलहाल चेष्टा नहीं करनी चाहिए। तो इनफैक्ट मैं तो ये कहूँगा आप एक स्टॉप लॉस रखें, होल्ड रखें, क्योंकि ये एंटिसिपेट करना कि बहुत हो गया और यहाँ से और नहीं चलेगा, उससे अच्छा मैं कहता हूँ कि अगर आप स्टॉप लॉस डाल दे कि ये मेरा स्टॉप लॉस होगा, अगर इसके नीचे जाएगा तो ही जाके मैं एग्जिट ले लूँगा। तो मेरे हिसाब से 3130 ये के आसपास ये फिलहाल जो चल रहा है, 3110 इनफैक्ट अदर, तो मेरे हिसाब से अगर मैं होता तो 2900, 2950 ये ट्रेजेक्ट्री है, यहाँ पे मेरा स्टॉप लॉस मैं प्लेस करता और मेंटेन करता। अगर मैं सही हूँ तो मुझे लगता है कि जैसे ये 3000 के पार चला गया है उसके बाद प्रोबेबली 3400, 3500 तक की जगह अनफोल्ड हो रही है, तो काउंटर में स्ट्रेंथ है, इट्स अ होल्ड।
होल्ड है एक स्टॉप लॉस के साथ 2950 के आसपास के जोन्स पे। मोमेंटम में है, मोमेंटम एंजॉय करिए, फंडामेंटली स्ट्रांग फुटिंग पर है, पर पता नहीं कितनी तेजी और ये कब ठंडा पड़ेगा। तो 2950 के स्टॉप के साथ 3500 3400 तक के लक्ष्य के लिए अभी भी अपन उन लेवल्स के आसपास आएगा तो फिर रीअसेस करेंगे। अंजलि मैम अगला।